Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों को हैप्पी दिवाली, ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज हम लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल, जिसमें बहुत सारी चीज़ें देखेंगे। अगर आप भी उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, कई सारी चीज़ें आपको नई चीज़ें जानने के लिए मिलेंगी। अगर आप एक विशेष राज्य के लिए कोई भी वैकेंसी डाला है, चाहे UP पीसीएल को लेकर हो, UP आरबीयूएनएल हो या आपके UP ट्रिपल एस सी को लेकर हो, एक विशेष राज्य से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें आपके उत्तर प्रदेश से जितने भी विद्यार्थी बिलोंग करते हैं या अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, अगर आपने भी उत्तर प्रदेश से कोई वैकेंसी डाला है, उत्तर प्रदेश का विशेष स्पेशल जीके जीएस आपको चाहिए तो आप इस पूरे वीडियो को देख करके जाइए। इसमें टोटली आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल मिलेगा। इसमें सारी चीज़ें आपकी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर एक क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश स्पेशल को लेकर। ये वीडियो पूरे यूट्यूब पर आपको एकदम बेहतरीन तरीके से मिल रही है। नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। कुछ नए क्वेश्चन आपको मिलेंगे, कुछ पुराने क्वेश्चन मिलेंगे, कुछ नई जो नियुक्तियां हैं उनसे रिलेटेड मिलेंगे, जो आपके पहले नियुक्तियां हैं, सबसे पहले कौन क्या कैसे ये आपके एग्जाम में आता है वो भी आपको इसमें मिलेंगे। तो सारे क्वेश्चन एक साथ इंक्लूड किए गए हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा ज़रूर लगेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तभी आप वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तभी आप सब्सक्राइब करिएगा। तो नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है, वो आपका जेवर गौतम बुद्ध नगर में किया जा रहा है, नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का निर्माण। अगला है, ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर क्या होता है? ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर स्थानीय मेलों पर यह कर लगता है, तो आपको याद रखना है, ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर स्थानीय मेलों कर। अगला प्रश्न है, सितार और सुरबहार संगीत की इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है। सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है इटावा को। इटावा को जाना जाता है सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खाना घराना के लिए। अगला प्रश्न है, भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई थी, तो आपको याद रखना है 1975 ईस्वी में भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में मार मृदा पाई जाती है, तो ये बुंदेलखंड, झांसी, हमीरपुर इलाके में मार मृदा पाई जाती है। आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश में मार मृदा पाई जाती है, तो बुंदेलखंड, झांसी, हमीरपुर। अगला है, शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी। तो रहीमुद्दीन खान ने शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी। अगला है, मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। ये आपका मथुरा में लगता है, गोवर्धन, मथुरा के गोवर्धन में मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। अगर आप भी उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो कुछ कई सारी जानकारी आपको पता है, लेकिन कई जानकारी आपको नहीं पता है, तो याद रखिएगा आपकी एग्जाम में जो आपका राज्य स्तरीय परीक्षा होती है उसमें विशेष राज्य से कुछ क्वेश्चन बनते हैं, यानी कि आपके आठ से दस क्वेश्चन हर हाल में बनते हैं। आपको याद रखना है, यहाँ से आपके आठ से दस क्वेश्चन क्लियर होंगे और वो भी आपके हर एक एग्जाम के लिए, जो भी आपने उत्तर प्रदेश विशेष के लिए एक एग्जाम भरा है, चाहे आपका UP पुलिस हो, UP पीसीएल हो या कोई अदर एग्जाम हो, जिसमें आ एक विशेष राज्य से क्वेश्चन पूछा जाता है, उसको लेकर ये वीडियो बनाया गया है। प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया, प्रयागराज में खोला गया है प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय। अगला है, वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है, तो जौनसारी आपको याद रखना है। वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है जौनसारी है। अगला है, काशी विद्यापीठ के संस्थापक आपको बताना है, बाबू शिव प्रसाद गुप्त काशी विद्यापीठ के संस्थापक हैं। अगला है, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन किया गया, ये लखनऊ में किया गया। उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट। हर एक क्वेश्चन आपके लिए, आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। उत्तर प्रदेश में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या आपको याद रखना है छः है। उत्तर प्रदेश में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालय की बात की गई है। अगला है, उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय चार आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय चार हैं। अगला है, उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन इकाई, तो उत्तर प्रदेश में देखिए हर एक क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपकी जो राज्य स्तरीय परीक्षा होती है, यानी एक विशेष राज्य के लिए, उसमें आपके एक विशेष राज्य से आठ से दस क्वेश्चन आते हैं और आपको याद भी होना चाहिए कि अगर आप उस राज्य से बिलोंग करते हैं, कई सारी जानकारी उससे आपको होनी चाहिए। तो यहाँ उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि का मापन की जो इकाई है बीघा में मापी जाती है।
अगला है, रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग आपको बताना है। हथकरघा उद्योग आपका रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है। कई ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपके बहुत हल्के फुल्के क्वेश्चन लगते हैं, लेकिन आप एग्जाम में गलत करके आते हैं क्योंकि आपको पता नहीं होता। अगला है कि उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की है दसवीं पंचवर्षीय योजना में। दसवीं पंचवर्षीय योजना में उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की। अगला है, उत्तर प्रदेश में मूल्य वर्धित कर यानी वैट लागू हुआ एक जनवरी 2008 से। तो मैंने पहले से भी आपको बताया था, कई सारी नई जानकारी आपको देंगे, कई सारी पुरानी जानकारी आपको मिलेगी, कौन क्या पहले हुआ और अब हुआ, सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड किया गया है। बस आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, हर एक क्वेश्चन आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। कुछ नए क्वेश्चन आपको मिलेंगे देखने को, कुछ आपको पुराने मिलेंगे, कुछ आपके बड़े छोटे हर तरह के क्वेश्चन हैं। उत्तर प्रदेश में एक रेल मॉडर्न कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है। ये आपका लालगंज रायबरेली में किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश में एक रेल मॉडर्न कोच फैक्ट्री की स्थापना, जैसे कि ये आप मान सकते हैं कि ये करंट में चल रहा है, कुछ करंट के क्वेश्चन मिलेंगे, कुछ पास्ट के मिलेंगे, यानी कि पुराने क्वेश्चन आपको मिलेंगे, और पहला पुराना हर प्रकार का क्वेश्चन मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया है। कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है, आपको याद रखना है। अगर आपको याद नहीं हो रहा तो वीडियो को एक से दो बार तीन बार आप देखिए, बेहद ही आसान तरीके से आपको याद हो जाएगा। गंगा, यमुना, गोमती एवं झेलम नदियों में से एक उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं, जैसे कि अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो एक बार ये उत्तर प्रदेश स्पेशल आप देख करके जाइएगा, एक ही वीडियो में सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। गंगा, यमुना, गोमती एवं झेलम नदियों से होकर एक उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती आपकी झेलम। अगला है, भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है, तो चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि प्रथम है। उत्तर प्रदेश की 2013 की कृषि नीति में कृषि विकास दर निर्धारित की गई 5.1%। उत्तर प्रदेश की 2013 की कृषि नीति में कृषि विकास दर निर्धारित की गई। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधनों का अवरोही क्रम आपको बताना है। आरोही बढ़ता क्रम होता है, अवरोही घटता क्रम होता है। तो उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य संसाधनों का अवरोही क्रम आपको बताना है। पहला आपका नलकूप, फिर नहरें, तालाब एवं कुएं, फिर आपका अन्य संसाधन आता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल आपको बतानी है। गन्ना आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश की ये प्रमुख नकदी फसल है।
प्रथम विकलांग दिव्यांग यानी कि विकलांग कह लीजिए या फिर दिव्यांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। देखिए, हमने पहले आपसे बताया था कि इसमें आपके कुछ जो उत्तर प्रदेश में पहला है उसको भी आपको इसी में इंक्लूड किया गया। जो नए क्वेश्चन है करंट अफेयर्स के हैं वो भी इसी वीडियो में है। तो आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी जरूर लग रही होगी। बस आप वीडियो में बने रहें। प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय आपको जब भी पूछा जाए आपसे उत्तर प्रदेश की बात की जा रही है, चित्रकूट में आपको ध्यान रखना है। प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया उत्तर प्रदेश में, तो चित्रकूट जिले में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना की गई। लखनऊ में गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना की गई। यहाँ हम पढ़ रहे हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल, तो आपको याद रखना है ये सारी चीज़ें जितने भी आपको हम बता रहे हैं सब उत्तर प्रदेश के बारे में बता रहे हैं। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र स्थित है लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र लखनऊ में स्थित है। अगला है, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय जाना जाता है, वो किस नाम से है? आपका राजर्षि टंडन पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय। अगला है, संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वह है आपका भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय है इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जो आपका अब परिवर्तित नाम प्रयागराज से जाना जाता है। ये सबसे पुराना विषय है उत्तर प्रदेश में। अगला है, उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार, पार्क आपका लखनऊ में स्थापित है। अगला है रानी लक्ष्मीबाई बांध, ये आपका अवस्थित है बेतवा नदी पर। आपको याद रखना है रानी लक्ष्मीबाई बांध आपका बेतवा नदी पर अवस्थित है। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है सहारनपुर में। देखिए, अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो हर एक क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से और आपकी एग्जाम की दृष्टि से, यानी एग्जाम और एग्जाम यानी परीक्षा और आपकी बुद्धि दोनों के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। आपके जानकारी के लिए ये आपको होना चाहिए हर एक जानकारी, क्योंकि अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो ये सारी जानकारी आपके अंदर होनी चाहिए। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान, ये आपका लखनऊ में अवस्थित है, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान। अगला है सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है झांसी में। झांसी में आपका सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है। अगला प्रश्न है भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, ये आपका कानपुर में अवस्थित है।
शीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान प्रयागराज में स्थित है। शीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान प्रयागराज में स्थित है, जिसे परिवर्तित इलाहाबाद से प्रयागराज परिवर्तित करके बनाया गया है। कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान, ये आपका आगरा में स्थित है। कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान। अगला है उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत का अध्यक्ष निर्वाचित होता है, तो आपका जिला पंचायत के सदस्यों के द्वारा अपनों में से ही किसी को चुन लिया जाता है, तो ये आपका जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा होता है। उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का निर्वाचन कैसे होता है? तो आपका पंचायत की सीमा क्षेत्र की निर्वाचन सूची में सम्मिलित सभी निर्वाचकों द्वारा पंचायत के सीमा क्षेत्र के निर्वाचकों में से चुना जाता है, वो भी चुनाव द्वारा, क्योंकि वो आपकी वोटिंग होती है। उसके बाद किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश से हुआ था, आपको याद रखना है, इसका शुभारंभ हुआ था उत्तर प्रदेश में किशोरी शक्ति योजना का। गेंडे को पुनर्वासित करने का कार्य राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है, तो आपको याद रखना है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में, ये उत्तर प्रदेश का दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ पे आपको गेंडे को पुनर्वासित करने का कार्य चल रहा है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के प्रमुख 10 लाखी नगरों को आपका सही क्रम बताना है। तो आपका कानपुर नगर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, मेरठ, प्रयागराज। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का यह जिला यानी कौन सा जिला सबसे अधिक जनसंख्या का घनत्व धारण करता है? गाजियाबाद। उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल सर्वाधिक है तो लखीमपुर खीरी जिले का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। अगला है उत्तर प्रदेश की जनसंख्या 2011 जिन देशों से कम है वो तो आपका केवल चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया। केवल उत्तर प्रदेश की बात करी गई है कि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या 2011 के जिन देशों से कम है, इसकी तुलना देशों से की गई है उत्तर प्रदेश की, जैसे चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका और इंडोनेशिया से कम है। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की अधिकतम घनी आबादी एवं न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले आपको बताना है क्रमशः कौन से हैं।
तो आपके 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की अधिकतम घनी आबादी एवं न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले आपके गाजियाबाद और ललितपुर। अधिकतम आपका गाजियाबाद, न्यूनतम आपका ललितपुर। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? श्रावस्ती की साक्षरता दर सबसे कम है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। अगला है, जिस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है वो धर्म आपका सिख है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का आगरा, प्रयागराज, कानपुर एवं लखनऊ में से वह नगर जो पुराने राष्ट्रीय महामार्ग टू द्वारा नहीं जोड़ा जाता है, लखनऊ आपका लख राष्ट्रीय पुराने राष्ट्रीय राजमार्ग टू के द्वारा इसको नहीं जोड़ा जाता है। अगला प्रश्न है, जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ एवं सोनभद्र में वह जनपद जो प्रयागराज जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता है, सोनभद्र आपका हो जाएगा राइट आंसर। इसमें आपसे पूछा गया है जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ एवं सोनभद्र में से, यानी कि इन्हीं में से आपको बताना था कि वह जनपद कौन सा है जो प्रयागराज जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता है, सोनभद्र आपको याद रखना है। अगला है, उत्तर प्रदेश के जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम आपको बताना है। तो उत्तर प्रदेश के जिलों का उत्तर से दक्षिण आपको ध्यान रखना है, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर, संत रविदास नगर, जिसको भदोही भी कहते हैं, आपको याद रखना है। अगला है, वह अनुसूचित जनजाति जो बिजनौर जिले में निवास करती है, वो आपके माहीगीर भोक्सा यानी बुक्सा जिसको कहते हैं। अगला है, सुरहा ताल पक्षी विहार स्थित है, ये बलिया जिले में है। देखिए UP स्पेशल का महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको इसलिए याद रखना है कि आपका सुपर टेट हो या आपका UP पीसीएल हो या कोई भी आपका स्टेट एग्जाम हो जो उत्तर प्रदेश का हो, उसमें आपके उत्तर प्रदेश जीके या अदर एग्जाम भी जो होता है वहाँ का, यानी कि अदर स्टेट की बात करते हैं तो वहाँ का भी स्पेशल जीके आपके एग्जाम में आता है, चाहे वो पर्यावरण से रिलेटेड हो या किसी भी तरह तरीके से आपसे पूछा जाए तो आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है हस्तिनापुर। जैसे अगर आप रेलवे का जोन वाइज भरते हैं तो उस जोन का विशेष पाँच से छः क्वेश्चन आपको मिलते हैं।
कि वहाँ के बारे में जो जानकारियाँ आपको हैं क्या हैं क्या नहीं है। तो ऐसी चीज़ें आपको भी याद रखनी है कि अगर आप उत्तर प्रदेश की कोई भी परीक्षा देने जा रहे हैं तो उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ विशेष चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। गाजियाबाद जनपद में आलमगीर आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातत्वीय सामग्री प्रतिबिंबित करती है हड़प्पा संस्कृति को। देखिए गाजियाबाद जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातत्वीय सामग्री ये प्रतिबिंबित करती है हड़प्पा संस्कृति को। अगला प्रश्न है, कार्तिक एक लोक नृत्य है बुंदेलखंड का। कार्तिक एक लोक नृत्य है बुंदेलखंड का है। बनारस घराने से संबंधित है मोतीबाई, रसूलबाई, सिद्धेश्वरी देवी। अगला है उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत बिरहा, आपको ध्यान रखना है, ये उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है। अगला है उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान स्थित है लखनऊ में। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय ये आपका लखनऊ में स्थित है। अगला प्रश्न है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान की स्थापना की गई रामपुर में, आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है कौशाम्बी में। कौशाम्बी में ये उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है। भारत का कला भवन संग्रहालय ये आपका वाराणसी में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष संख्या का आपको अनुपात याद रखना है। 912 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष, यानी 1000 पुरुष पर 912 महिलाएं। अगला प्रश्न है, बिड़ला समूह द्वारा एक 600 मेगावाट क्षमता के ताप विद्युत संयंत्र का निर्माण किया गया था, जिसकी वर्तमान क्षमता 1200 मेगावाट है तथा अब यह रिलायंस पावर के स्वामित्व में है। ये आपका रोजा में है, याद रखना है। अगला प्रश्न है, विद्युत संयंत्रों में से गैस आधारित है औरैया दादरी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज आपको याद रखना है एंडालुसाइट, डायस्पोर, लाइमस्टोन तथा डोलोमाइट। उत्तर प्रदेश के ये पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं, जिसमें आपको याद रखना है एंडालुसाइट, डायस्पोर, लाइमस्टोन और डोलोमाइट को। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक कहा गया है तो जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है उनको उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक कहा गया है।
अगला प्रश्न है, लाल मिट्टियां पाई जाती हैं, ये मिर्जापुर और झांसी जनपद में लाल मिट्टियां पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, जो भी छात्र मिर्जापुर और झांसी से आते हैं उनको तो ये चीज़ें पता होंगी, नहीं पता है याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल आपको याद रखना है गेहूं है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश का परीक्षा परीक्षा बांध, ध्यान दीजिएगा, परीक्षा बांध अवस्थित है, ये आपका बेतवा नदी पर है। अगर ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो आपको अलग टाइप से लगेंगे, बाखूबी आप इसको समझ नहीं पाएंगे। प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, तो ये आपका देवा शरीफ है, जहां प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है। सारनाथ आपका स्थित है उत्तर प्रदेश में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। अगला प्रश्न है, हिंदुस्तानी एकेडमी जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास हेतु स्थापित किया गया था, ये आपका प्रयागराज में स्थित है। हिंदुस्तानी एकेडमी जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास हेतु स्थापित किया गया था, ये आपका प्रयागराज में स्थित है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, परहिया जनजाति निवास करती है, ये सोनभद्र में निवास करती है। जनजाति से कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले के एग्जाम में और नए क्वेश्चन में आपको भी उम्मीद देखने को मिलेंगे, आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश की कई सारी जनजातियां जो हर एक जनपद की अलग-अलग हैं, आपको याद रखना है। जैसे ये सोनभद्र जिले की बात करते हैं, जनपद यानी जिला उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को, हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण इसकी निकटता शक्ति के स्रोत से है। अगला प्रश्न है, लखनऊ योजना का संबंध सड़क विकास से है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, कर्मा जिस क्षेत्र का लोक नृत्य है उसमें समाविष्ट जिला आपका सोनभद्र है। तो कर्मा ये आपका जिस क्षेत्र का लोक नृत्य है उसमें आपका जो जिला समाविष्ट है ये आपका सोनभद्र जिला आता है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर आपको याद रखना है शारदा नहर, ये उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, यमुना एक्सप्रेस भी कई बार आपने न्यूज में भी सुना होगा, यमुना एक्सप्रेस की बात कई बार आती रहती है। तो ग्रेटर नोएडा से आगरा तक ये यमुना एक्सप्रेसवे है।
हमेशा आपकी ये न्यूज में चर्चा में रहती है यमुना एक्सप्रेस भी आपका। अगला प्रश्न है, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान, ये आपका झांसी में है, याद रखिएगा। झांसी में आपका भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया सरधना में। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया गया है इटावा में। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का वह जनपद जहां अल्पसंख्यक समुदाय का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, वो आपका रामपुर आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल सरोजनी नायडू, आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल सरोजनी नायडू थी। अगला है, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी, तो सारस आपको याद रखना है। फर्रुखाबाद जाना जाता है, ये आपके हाथ की छपाई के लिए फर्रुखाबाद जाना जाता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों का उनकी जनसंख्या के आकार के संदर्भ में अवरोही क्रम में आपको बताना है। प्रयागराज, मुरादाबाद, गाजियाबाद और आपका आजमगढ़। सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों का उनकी जनसंख्या के आकार में अवरोही क्रम में आपको बताना था। हिंदू और मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलहकुल उत्सव आयोजित किया जाता है, ये आगरा में आयोजित होता है। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलहकुल उत्सव। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का आरंभ हुआ था 18 जून 2001 को उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का आरंभ किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत में उत्तर प्रदेश को खाद्यान्न उत्पादन में स्थान प्राप्त है, तो प्रथम स्थान प्राप्त है भारत में उत्तर प्रदेश को खाद्यान्न उत्पादन में। अगला प्रश्न है, आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला प्रतापगढ़ है, जहां आंवला सबसे ज़्यादा उत्पादित होता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में दियासलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र बरेली है, जहां पे दियासलाई जिसको माचिस कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, ना पता हो तो ध्यान दीजिएगा, ये माचिस होती है आपकी दियासलाई, ये बरेली में सबसे ज़्यादा इसके उद्योग के कारखाने हैं। अगला प्रश्न है, गैसोहाल की पायलट परियोजना उत्तर प्रदेश में आरंभ की गई, जहां आंवला ज़्यादा होता है वो आपका प्रतापगढ़ आपको याद रखना है। ये आंवला वो नहीं है, वो आपका बरेली में, ये स्थान का नाम है आंवला। गैसोहाल की पायलट परियोजना उत्तर प्रदेश की बरेली में आरंभ की गई है। अगला प्रश्न है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है।
उत्तर प्रदेश में शहीद चंद्रशेखर आजाद नवाबगंज पक्षी विहार आपको बताना है उन्नाव जनपद में है। उत्तर प्रदेश में शहीद चंद्रशेखर आजाद यानी कि नवाबगंज पक्षी विहार। अगला प्रश्न है अनुसंगी नगर गाजियाबाद है अनुसंगी नगर। अगला प्रश्न है भारतीय दलहन शोध संस्थान, ये आपका कानपुर में है, इसके पहले हमने इस क्वेश्चन को करा था। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियों की संख्या तो गोंड समूह की सबसे ज़्यादा जनसंख्या है उत्तर प्रदेश में। ये जो गोंड जनजाति है उत्तर प्रदेश में इसकी सर्वाधिक संख्या है। बखीरा पक्षी विहार जहां स्थित है वह जगह का नाम आपको बताना है संत कबीर नगर। यहाँ पे आपके बखीरा पक्षी विहार स्थित है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश के चरकुला लोकनृत्य का संबंध है ब्रजमंडल से। उत्तर प्रदेश के चरकुला लोकनृत्य का संबंध ब्रजमंडल से है। अगला प्रश्न है महर्षि वाल्मीकि आश्रम, ये आपका बिंठूर में स्थापित है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है, ये नरौरा उत्तर प्रदेश में है और ये बुलंदशहर में स्थित है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई ललितपुर जिले में। तो आपको याद रखना है यूरेनियम की खोज उत्तर प्रदेश में जो कि आपके सीमित भंडार की खोज की गई है ललितपुर जिले में। अगले प्रश्न की बात करते हैं उत्तर प्रदेश के शासन द्वारा जिस आयु वर्ग तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जा रही है वह उम्र सीमा आपकी चौदह वर्ष तक है। अगला प्रश्न है हिंडाल्को स्थापित है रेणुकूट सोनभद्र में हिंडाल्को स्थापित है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य है औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना। अगले प्रश्न की बात करते हैं उत्तर प्रदेश शासन ने संगीत रत्न पुरस्कार जिसकी स्मृति में प्रारंभ किया है वे आपके उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हैं। अगले प्रश्न है चुनार में अनूप वेदिका है जिनकी वे भरथरी है। तो चुनारगढ़ में अनूप वेदिका है जिनकी भरथरी है, तो आपको याद रखना है। कांसीराम कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थापित किया गया, अब इसका नाम बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय रखा गया है, ये आपका बांदा में है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है गोरखपुर में। अगले प्रश्न की बात करते हैं उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र में न्यूनतम वर्षा होती है मथुरा में। अधिकतम और न्यूनतम दोनों हमने कर लिया है, दोनों आपको याद भी होने चाहिए। चावल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान आपको द्वितीय याद रखना है।
चावल उत्तर प्रदेश के उत्पादन में द्वितीय स्थान है उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश में संतरे एवं लीची का प्रमुख उत्पादक जिला सहारनपुर है, जहाँ पे लीची एवं संतरे का उत्पादन होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निचली गंगा नहर का उद्गम स्थल ये नरौरा बुलंदशहर में है। अगला प्रश्न है, गोविंद वल्लभ सागर परियोजना ये आपका पिपरी सोनभद्र में स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का मानचेस्टर कहा जाता है कानपुर को। कई बार ये पूछा गया क्वेश्चन है, आपके रेलवे में भी पूछा गया है, आपके UP ट्रिपल एस सी में पूछा गया क्वेश्चन है, कई और सारे एग्जाम हैं जिसमें ये क्वेश्चन आया हुआ है। Indian Institute of Vegetable Research स्थित है, ये वाराणसी में स्थित है। अगर आप सुपर टेट की भी तैयारी कर रहे हैं तो हर एक क्वेश्चन आप रट लीजिएगा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, ये बेतवा नदी पर निर्मित है लक्ष्मीबाई बांध परियोजना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, भारत में लोकसभा व राज्यसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व उत्तर प्रदेश का है, ये तो आपको भी पता होगा। उत्तर प्रदेश में होली के त्योहार पर लट्ठा मार या लाठी मार कह लीजिए, ये होली आपकी मनाई जाती है बरसाना में, मथुरा के बरसाना में ये होली मनाई जाती है लट्ठा मार। अगला प्रश्न है, गुरु द्रोणाचार्य का जन्म स्थल कंपिल स्थित है फर्रुखाबाद में। गुरु द्रोणाचार्य का जन्म स्थल, तो यहाँ से दो चीज़ें आपकी बन जाती हैं, एक आपका गुरु द्रोणाचार्य का जन्म स्थल कंपिल में स्थित है और ये आपका कंपिल फर्रुखाबाद में है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, भूगर्भिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश प्राचीनतम भूभाग है गोंडवाना लैंड का। अगला प्रश्न है, प्राचीन जलोढ़ मिट्टी यानी कि ऊंचाई वाले भागों में पाई जाने वाली मिट्टी को जाना जाता है राढ़ के नाम से। अगला प्रश्न है, चलास, चलास नामक घास बहुतायत मात्रा में पाई जाती है बुंदेलखंड में। बुंदेलखंड में आपकी चलास नामक घास बहुतायत मात्रा में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, वायु अपरदन से उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक प्रभावित जिले हैं तो मथुरा एवं आगरा। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध गीता प्रेस स्थित है गोरखपुर में, प्रसिद्ध गीता प्रेस स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध धार्मिक पत्रिका कल्याण का प्रकाशन गोरखपुर से होता है। अगला प्रश्न है, नाथ नगरी के रूप में प्रसिद्ध है तो गोरखपुर आपका नाथ नगरी के रूप, रूप में प्रसिद्ध है।
अगला और लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, संत कबीर की निर्माण स्थली मगहर, ये भी आपके एग्जाम में कई बार आया हुआ क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश की मगहर में संत कबीर की निर्माण स्थली है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इस दिवाली के पावन अवसर पर आप सभी लोग को ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ ये मैंने बहुत ही UP स्पेशल विशेष रूप से बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। अगर आपने पूरे वीडियो को नहीं देखा है तो एक से दो बार आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। उत्तर प्रदेश की कई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। अगर आप उत्तर प्रदेश के बाहर से भी हैं तो भी आप उत्तर प्रदेश के बारे में जान सकते हैं। सिर्फ एक ही वीडियो में सारी जानकारी आपको मिल जाएगी और जो भी क्वेश्चन कई बार आए हुए भी हैं वो भी क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट अगले नए वीडियो के साथ। Thank you for watching.